तो साथियों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि SONA BLW में इतनी ज़्यादा हमें गिरावट देखने को क्यों मिल रही है। पहला पॉइंट तो ये होगा, और दूसरा यहाँ पे हम ये डिस्कस करेंगे कि अगर ये स्टॉक आपके पास है तो यहाँ पे आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पे आपको होल्ड करना चाहिए या फिर एवरेज आउट करना चाहिए। और तीसरा यहाँ पे बात करेंगे कि जो लोग इसमें फ्रेश एंट्री लेने के बारे में सोच रहे हैं तो क्या ये सही समय है इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री लेने का या नहीं। तो वीडियो में बने रहिए, सारी बातों की यहाँ पे जो चर्चा होगी वो डिटेल में हम करेंगे। अब सबसे पहले हम यहाँ पे कंपनी का performance as compare to industry देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो नीचे वाला कर्व है ये हमें ग्लोबल लाइट व्हीकल के सेल्स का वॉल्यूम बता रहा है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये जो कर्व है ये SONA BLW का है। तो आप यहाँ से एक अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये जो कर्व है ये हमें अभी भी एक अप ट्रेंड में देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी पॉजिटिव है। लेकिन इंडस्ट्री की अगर हम बात करें तो थोड़ा सा हमें स्लाइट यहाँ पे एक डाउन ट्रेंड देखने को मिल रहा है, यानी कि कंपनी जो है यहाँ पर हम कह सकते हैं कि इंडस्ट्री से एक बेटर परफॉर्मेंस दे रही है। इनफैक्ट अगर हम एक साल में देखें क्वार्टर वन से लेकर के अभी का जो क्वार्टर वन है यानी एफ वाई ट्वेंटी टू और एफ वाई ट्वेंटी थ्री, तो यहाँ पे एटीन परसेंटेज के साथ कंपनी ने सेल्स में ग्रोथ दिखाई है। तो वहीं ग्लोबली अगर हम बात करें तो माइनस में सेवनटीन परसेंटेज का हमें यहाँ पे, अ, जो वॉल्यूम है उसका नंबर देखने को मिल रहा है। तो नो डाउट यहाँ पर हमें एक हेडविंड्स देखने को मिल रहे हैं इंडस्ट्री में, और उसके बावजूद यहाँ पर कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो काफ़ी अच्छा है। अब इसके अलावा हम बात कर लेते हैं कि क्या क-, यहाँ पे कंपनी के पास क्लाइंट एडिशन हमें देखने को मिल रहा है या नहीं। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि पिछले क्वार्टर की, आ, मैं यहाँ पे बात करूँ पिछले के पिछले क्वार्टर की, क्योंकि ये वाला क्वार्टर जो था वो पिछला क्वार्टर था, और अभी रिसेंटली यहाँ पे, आ, मोस्ट प्रोबेबली नवंबर के फर्स्ट वीक में आपको इसके जो क्वार्टरली नंबर हैं क्वार्टर टू के वो देखने को मिल सकते हैं। तो क्वार्टर फोर की अगर हम बात करें तो वहाँ पर आप देख सकते हैं कि टोटल अगर हम कस्टमर्स की बात करें at the end of quarter four F Y twenty two, तो यहाँ पे इनके पास 19 कस्टमर्स थे, और quarter one F Y twenty three की अगर हम बात करें तो इनके पास 23 कस्टमर्स थे। तो यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपनी ने कस्टमर का एडिशन किया है, और न सिर्फ कस्टमर का एडिशन हुआ है, अगर हम ईवी प्रोग्राम्स की बात करें तो वहाँ पे आप देख सकते हैं कि 30 ईवी प्रोग्राम से बढ़ करके इनके 36 ईवी प्रोग्राम हो गए, यानी कंपनी के पास बिजनेस कंटिन्यूअसली आ रहा है। एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंटली यहाँ पे अगर हम बात करें ऑर्डर बुक की, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस बार का इनका जो ऑर्डर बुक रहा है वो लगभग हमें 28 बिलियन का देखने को मिल रहा है, यानी कि यहाँ से ये ऑर्डर बुक ऐड होने के बाद इनके पास अभी तक जो ऑर्डर बुक है टोटल वो 205 बिलियन रुपीस की हमें देखने को मिल रही है। और ये नंबर इतना बड़ा है कि मैं आपको बता दूं कि एफ वाई ट्वेंटी टू का जो इनका रेवेन्यू था उससे 9.6 टाइम्स यहाँ पे इनके पास ये ऑर्डर बुक देखने को मिल रही। अभी रिसेंटली मैंने एक शॉर्ट्स बनाया था साथियों, जिसमें मैंने बताया था कि डिफेंस स्टॉक में इतना ज़्यादा आपको रनअप क्यों देखने को मिल रहा है, उसके कई सारे रीज़न थे, और उनमें से जो मोस्ट इंपॉर्टेंट रीज़न था वो मैंने आपको दिखाया था कि क-, डिफेंस कंपनीज के जो रेवेन्यू थे उससे हमें लगभग 10 टाइम्स, 12 टाइम्स, 6 टाइम्स जो है कंपनी के पास ऑर्डर बुक देखने को मिल रहे थे, जिसका डायरेक्टली इम्पैक्ट कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी पे पड़ेगा। इतने बड़े ऑर्डर बुक हैं, अगर मैं कहता हूं कि 12 टाइम्स ऑर्डर बुक है तो कम से कम कुछ नहीं तो 8 टाइम्स तो कंपनी का रेवेन्यू एटलीस्ट बढ़ेगा ही, और अगर 8 टाइम्स रेवेन्यू बढ़ रहा है तो कम से कम मैं इतना तो मान सकता हूं कि 4 टाइम्स यहाँ पे कंपनी के प्रॉफिट जो हैं वो बढ़ेंगे। अब चलिए बात कर लेते हैं कि सारा सब कुछ अगर इतना अच्छा है तो फिर स्टॉक में हमें गिरावट क्यों देखने को मिल रही है। तो पॉइंट वाइज डिस्कस करते हैं। सबसे पहला पॉइंट यहाँ पे हम बात करेंगे जियोग्राफिकल रेवेन्यू के डाइवर्सिफिकेशन की। अब यहाँ पे कंपनी के अगर हम रेवेन्यू ब्रेकअप की बात करें तो आप देखेंगे नॉर्थ अमेरिका से 33% का रेवेन्यू था, ये एफ वाई ट्वेंटी टू की बात हो रही है। और अगर हम यूरोप की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यूरोप से 22% का रेवेन्यू था। अगर इन दोनों को ऐड कर दिया जाए तो टोटल 55% का रेवेन्यू हमें नॉर्थ अमेरिका और यूरोप से देखने को मिलता है। अब अगर यहाँ पे quarter one F Y twenty three की बात करें तो 46% का नॉर्थ अमेरिका से है, यूरोप की हम बात करें 13% का है। इसको आप ऐड करेंगे तो ऑलमोस्ट ये 59% का रेवेन्यू निकल के आ रहा है, यानी कि कंपनी की जो डिपेंडेंसी है आप देख सकते हैं वो नॉर्थ अमेरिका और यूरोप में काफ़ी ज़्यादा हमें देखने को मिलती है। इनफैक्ट अभी रिसेंट इसका जो न्यूज़ आया था जब स्टॉक प्राइस में गिरावट हुई थी लगभग 520 के आसपास शेयर प्राइस के आसपास, यहाँ पे जो है तो हमें ब्लॉक डील देखने को मिली थी और बहुत बड़े वॉल्यूम में ये ब्लॉक डील हमें देखने को मिली थी। और उसी दिन ही एक न्यूज़ भी आई थी जहाँ पे SONA BLW ने BMW के साथ यहाँ पे जो है तो, अ, न्यू डील, न्यू डील जो है साइन किए थे। तो आप देख सकते हैं कि कंपनी के जो डील्स हैं मोस्टली आपको यूरोप और, अ, जो है तो नॉर्थ अमेरिका में देखने को मिलता है, और वहाँ इस समय जो है तो हमें काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमी में उथल-पुथल देखने को मिलता है, रिसेशन का फियर देखने को मिलता है, डिमांड एंड सप्लाई की जो, अ, क्वेश्चनिंग है वो हमें फ़िलहाल काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रही है, क्योंकि इकोनॉमी में अगर स्लो डाउन आएगा तो डेफिनेटली वहाँ पे जितनी भी डिमांड्स हैं, जितने भी बिजनेस हैं, उन सब में आपको स्लो डाउन देखने को मिलता है। तो ये क्वेश्चन मार्क यहाँ पे SONA BLW के साथ है, तो इनके बिजनेस के साथ है कि आने वाले टाइम में अगर वहाँ पे रिसेशन हुआ, वहाँ पे इकोनॉमिक में उथल-पुथल हुआ, तो इनके भी बिजनेस पे उतना ही इम्पैक्ट पड़ेगा। सेम सा रीज़न है जैसे हमें IT industries में देखने को मिलता है, IT stocks क्यों इतना गिर रहे हैं, वही सिंपल सा कारण है कि यूरोप और, अ, नॉर्थ अमेरिका से ही कंपनी का जो है तो मेजर बिजनेस हमें देखने को मिलता है और वहाँ जो है तो रिसेशन का एक फियर बना हुआ है। इसके अलावा एक अगर हम बात करें यहाँ पे एक और रीज़न की इतनी ज़्यादा क्यों गिरावट हुई, आप यहाँ पे देखेंगे ये जो है तो ये प्राइस टू अर्निंग का कर्व है और ये ईपीएस की वैल्यूज़ हैं। तो आप देखेंगे यहाँ पे जब लिस्टिंग हुई थी उसके बाद जिस तरीके से SONA BLW के नंबर आए थे, ईपीएस में हमें बहुत बड़ा एक उछाल देखने को मिला था और मार्केट जो है तो यहाँ पे प्राइस टू अर्निंग को काफ़ी ज़्यादा एडजस्ट करता है। जब ईपीएस में ग्रोथ आई तो उसके बाद आप देख सकते हैं कि प्राइस टू अर्निंग जो है काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। आप देखेंगे 20 के आसपास, 30 के आसपास ये ट्रेड कर रहा था पी रेशियो।
तो और, और नो डाउट ये एक फास्ट ग्रोइंग कंपनी है, ईवी सेगमेंट की कंपनी है। ईवी थीम इस समय पर काफ़ी जो है तो वो चर्चा में रहा है पिछले एक आध सालों से। आप देख सकते हैं ईवी के स्टॉक्स ने काफ़ी ज़्यादा रनअप दिया है और उसमें भी ईवी थीम की कोई भी कंपनी जब इस तरीके से ईपीएस में ग्रोथ दिखाती है तो मार्केट उसको काफ़ी ज़्यादा वैल्यूएशन देने लगता है। और आप देखेंगे कि मार्केट ने बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो है तो इसके भाव बढ़ा दिए थे, 200 के पीई पर भी ये स्टॉक ट्रेड कर रहा था। लेकिन उसके बाद हमें इसके ईपीएस में हालांकि ग्रोथ तो देखने को मिल रही है, ऐसा नहीं कि ग्रोथ नहीं है, यहाँ पे ईपीएस ग्रो किए हैं लेकिन उतने ज़्यादा ग्रो नहीं किए हैं जितने ज़्यादा यहाँ पे मार्केट एक्सपेक्ट कर रहा था। मार्केट क्या है कि पहले ही री रेटिंग कर देता है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जिस तरीके से ये पी रेशियो जो है तो काफ़ी ज़्यादा भागा था, ईपीएस जो है उतना स्पीड से नहीं इसको कवर कर पाया। और यही रीज़न है, वन ऑफ द रीज़न ये हो सकता है कि यहाँ पे वापस से वैल्यूएशन हमें करेक्ट होते हुए देखने को मिल रहे हैं। वही सेम सिनारियो आपको यहाँ पे इनके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में भी देखने को मिलेगा। आप देखेंगे सेल्स जो है 72 करोड़ थे, वहाँ से बढ़ के 187 करोड़ हो गए, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे more than 2 times jump देखने को मिला। उसके बाद आप देखेंगे सेल्स जो है तो मोर देन 4 टाइम्स जंप कर गए और फिर आप देखेंगे तो यहाँ पे सेल्स जो है हमें कांस्टेंट से ही देखने को मिल रहे हैं। प्रॉफिटेबिलिटी की बात करें तो आप देख सकते हैं लॉस में था, उसके बाद लॉस से 92 का करोड़ का प्रॉफिट आया, उसके बाद 102 करोड़ का प्रॉफिट आया। लेकिन वहां से आप देखेंगे कि कंपनी के जो प्रॉफिट हैं वो प्लस माइनस ऊपर ही रह गए, स्टैंडर्ड डेविएशन यहाँ पे आप लगा सकते हैं। लेकिन एक पॉजिटिव कमेंट्री यहाँ पे कंपनी के साइड से आई है, क्योंकि आप देखेंगे अगर मटेरियल कॉस्ट की हम बात करें तो 30% का है, यहाँ पे ये बढ़ते बढ़ते इन्फ्लेशन की वजह से आप देख सकते हैं 44% तक जा चुका है। यहाँ पे अगर हम कंपनी के मार्जिन की बात करें तो लेकिन फिर भी कंपनी ने अपने एम्प्लॉय कॉस्ट को बैलेंस करके यहाँ पे मार्जिन को इंप्रूव किया है। आप देखेंगे 22% के मार्जिन थे, यहाँ पे 24% के मार्जिन है। और कंपनी का अभी भी यही कहना है कि जो इनके रॉ मटेरियल के कॉस्ट हैं वो अब रिड्यूस हो, हो रहे हैं बाय the time, तो डेफिनेटली इसका भी फायदा आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे इनके मार्जिन जो हैं वो इंप्रूव होते हुए देखने को मिलेंगे और ऑर्डर बुक तो शानदार है ही, तो ये रेवेन्यू जो है आने वाले टाइम में ग्रो करेगा और कंपनी के प्रॉफिट भी काफ़ी अच्छे तरीके से आपको ग्रो करते हुए देखने को मिलेंगे। एक और पॉजिटिव साइड यहाँ पे ये है कि कंपनी आर एन डी में काफ़ी अच्छा खर्चा करती है। आप देख सकते हैं कि इसके रेवेन्यू का जो है तो लगभग 5.8% कंपनी जो है आर एन डी में खर्चा करती है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और ये बिजनेस ही ऐसा है कि अगर इन्होंने इसमें एक्सपेंडिचर अपना नहीं किया ठीक ठाक तो वहाँ पे कंपनी जो है तो उन इनोवेटिव, अ, प्रोग्राम्स लेकर के नहीं आ पाएगी, वहाँ पे इनोवेशंस नहीं हो पाएंगे और कंपनी के बिजनेस में ग्रोथ आपको देखने को नहीं मिलेगी। शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करें तो एफ आई आईज़ ने यहाँ पे दबा के प्रॉफिट बुकिंग की है। आप देख सकते हैं 14% का मार्केट शेयर, अ, अ, शेयर होल्डिंग था यहाँ पे, एफ आई आईज़ का, और आप वहाँ से आप देख सकते हैं कि एट परसेंटेज के आसपास हो गया है। हालांकि डी आई आईज़ ने यहाँ पे जो है तो माल को खरीदने की कोशिश की है, लेकिन उतना नहीं खरीदे हैं, बाकी सब जो है वो रिटेलर के खाते में आ गया है। अगर ये स्टॉक आपके पोर्टफोलियो में है और आप लॉस में हैं तो ये मत सोचिए आप अकेले हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एसबीआई म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे जो ब्लॉक डील हुई थी, आप देख सकते हैं सिंगापुर की ये एक ब्लॉक डील हुई थी, तो ये जो है तो इन्होंने फाइव, अ, पाँच सौ नौ रुपये के प्राइस पर शेयर सेल किए थे और आप देख सकते हैं कितना हैवी अमाउंट में यहाँ पे लगभग सात करोड़ के शेयर्स जो हैं वो सेल किए गए थे। और यहाँ पे बायर काफ़ी सारे थे, उनमें से एक एसबीआई म्यूचुअल फंड भी था जिसने पाँच सौ पाँच रुपये में बाई किया था। लगभग यहाँ पे आप देख सकते हैं पचास लाख शेयर की यहाँ पे बाइंग की गई थी। तो ये शेयर्स अभी भी म्यूचुअल फंड के पास है और, अ, एसबीआई म्यूचुअल फंड ने यहाँ पे अच्छा खासा अपना स्टेक जो है वो इंक्रीज़ किया है। तो यहाँ पे अगर हम इसके टेक्निकल पैरामीटर्स की बात करें तो ये इसका एक सपोर्ट बन रहा था और ये सपोर्ट भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ब्रेकडाउन हो चुका है। और यहाँ पे मल्टीपल टाइम्स जो है स्टॉक ने सपोर्ट लेने की कोशिश की है, यहाँ पे सपोर्ट लेने की कोशिश की है, यहाँ पे भी बेस बना रहा था, यहाँ पे भी बेस बना रहा था, लेकिन बार-बार हमें यहाँ पे ब्रेकडाउन देखने को मिला है। स्टॉक अगर आपके पास अपर लेवल्स में है, हायर लेवल्स में आपने ले रखा है, तो यहाँ पे फ़िलहाल आप एवरेज डाउन मत कीजिए। देखिए हर एक स्टॉक का अपना एक साइकिल होता है, इसको गिरने दीजिए जहाँ तक ये गिरता है। अगर आपके पास होल्डिंग कैपेसिटी है तो स्टॉक काफ़ी अच्छा है, फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग है, क्योंकि अगर मैं इसका फ्यूचर आउटलुक आपको बताऊं तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि कंपनी की परफॉर्मेंस कितनी शानदार रही, कितने शानदार तरीके से यहाँ पे कंपनी के रेवेन्यू जो है वो ग्रो किए हैं। और ये आप देखिए, आप हिस्ट्री देख रहे हैं तो आपको लग रहा है कि बहुत अच्छा ग्रो किया है। डाउन द लाइन 20 साल में आप देखेंगे, 15 साल में आप देखेंगे तो यहाँ से आप जब आप देखेंगे तो आपको ये सेम जो है पैटर्न आपको आगे भी नेक्स्ट यहाँ पे अगले 10-15 साल में देखने को मिल सकता है। तब भी आप सोचेंगे कि बहुत अच्छा टाइम था यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करने का। तो कुछ नहीं करना है यहाँ पे, लेट इट फॉल। अगर आप होल्डिंग कैपेसिटी है होल्ड कर सकते हैं, होल्ड करिए, एवरेज डाउन अभी करने की ज़रूरत नहीं है। कई सारे स्टेज होते हैं स्टॉक्स के, ये फिलहाल अपने डाउन ट्रेंड में चल रहा है, इसको चलने दीजिए। हो सकता है एक बेस बनाएगा, ये ऊपर उठने से पहले डेफिनेटली बेस बनाएगा, वहां पे आपको एक्यूमुलेशन देखने को मिलेगा। फिर एक स्टेज आती है जब रनअप लेता है, फिर एक बेस बनाएगा, फिर एक स्टेज आएगी जब रनअप लेगा, तो यहाँ पे आपको एंट्री करके यहाँ पे एवरेजिंग करनी है। तो तब तक आप यहाँ पे फिलहाल वेट करिए और जब तक ये एक बेस नहीं बना लेता, यहाँ पे अप ट्रेंड की शुरुआत नहीं हो जाती, जब तक ये इनफैक्ट मैं तो कहता हूँ कि अगर आप और ज़्यादा कंफर्मेशन चाहते हैं अप ट्रेंड का तो यहाँ पे वेट कीजिए, स्टॉक को 50 डेमा और 100 डेमा के ऊपर ट्रेड करने दीजिए। जब ये स्टॉक वहाँ, अ, ऊपर ट्रेड करना चालू करेगा तब यहाँ पे आप अप ट्रेंड का एक कंफर्मेशन मान सकते हैं, एजम्पशन मान सकते हैं। कंफर्मेशन तो तब आएगा जब ये 200 डेमा के ऊपर ट्रेड करना शुरू करेगा और तब वहाँ पे आप इसको एवरेज आउट करके, आ, जो है तो आप यहाँ पे इसके, जो अपने पोर्टफोलियो में जो बाइंग प्राइस है उसका आप एवरेज डाउन कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। कंटेंट अगर आपको अच्छा लगा हो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। Do not forget to subscribe our channel. Thanks for watching the video.